Hey, what's going on guys? कैसे हैं आप सभी लोग? Welcome back to the video. And guys, आज हम लोग खेल रहे हैं रोब्लॉक्स के अंदर super hero tycoon. And guys, आप लोग देख सकते हो यार, यहाँ पर हम लोगों ने बना लिया है अपना एक नया टाइकून के लिए you know जमीन खरीद लिया। एक्चुअली मैं यहाँ पे गाइस थॉर बनने जा रहा हूँ, you know बिजली का देवता, द थंडर ऑफ गॉड और ओडिन पुत्र थॉर बनेंगे गाइस हम लोग यहाँ पर। और चलिए फटाफट से चलते हैं अपनी प्रॉपर्टी पे। ओए चॉप, तू क्या बनेगा भाई?
फ्रॉस्ट भाई लगता है कुछ मिल नहीं रहा है, बैटमैन बनना पड़ेगा ब्रो।
ओके तो गाइज आप लोगों ने सुन लिया, मिस्टर चॉप यहाँ पे बैटमैन बनने का डिसीजन ले चुके हैं। वेल, वो उनका डिसीजन हम लोगों ने यार परेशान नहीं करेंगे, लेकिन हमारा डिसीजन गाइज यहाँ पे पक्का है और वो है ओडिन पुत्र थॉर बनने का। और आप लोग देख सकते हो हम लोगों ने ड्रॉपर लगा दिया है, बट पहला वाले ड्रॉपर के लिए पैसा मांगता है गाइज, और पैसा जमा करने में यहाँ पे लगेगा थोड़ा सा टाइम। तो चलो फटाफट से इकट्ठा करते हैं सेवेंटी डॉलर्स, जिसमें हम लोग का यहाँ पे पहला ड्रॉपर हो जाएगा अनलॉक। ऑलराइट गाइस, तो अब टाइम है यार यहाँ पर और अपग्रेड अपग्रेड खेलने का। और आप लोग देख सकते हैं हम लोगों ने तीन तीन ड्रॉपर्स अनलॉक कर लिए, एक अपग्रेडर भी अनलॉक कर लिया। Now let's go to Chop और देखते हैं मिस्टर चॉप क्या कर रहे हैं।
फ्रॉस्ट भाई ये देखो भाई कैसा लग रहा है मेरा बेस आपको।
अरे मस्त लग रहा है भाई, क्या येलो येलो ब्लैक ब्लैक पूरा थीम बना दिया है, एकदम ओजी वाला बैटमैन जो होता है ना गाइस, जो कॉमिक्स में हुआ करता था, वो बैटमैन का यहाँ पर थीम यूज किया जा रहा है दोस्तों। तो मिस्टर चॉप को यार अपना काम करने देते हैं और हम लोग ओडिन पुत्र थॉर बनने के रास्ते पे आगे बढ़ते हैं दोस्तों। तो गाइस अभी ना एक्चुअली में हम लोगों को अभी दीवार वगैरह भी खड़ा करना है ना चॉप।
फ्रॉस्ट भाई दीवार नहीं खड़ा करोगे तो बाकी सुपर हीरो आपको मार देंगे फ्रॉस्ट भाई।
देखा गाइस, देखा चॉप को पता है भाई सारे सीक्रेट्स इस दुनिया के। भाई अगर आप लोग दीवार नहीं खड़ा करोगे ये लोग आ जाएंगे आपके घर में। जो लोगों ने आपसे पहले अपना घर कंप्लीट कर लिया भाई दूसरों का घर बर्बाद कर देते हैं भाई। एक कहावत है गाइस, बोला जाता है जिनके घर शीशे के होते हैं दूसरों के घरों पे पत्थर नहीं फेंका करते, लेकिन यहाँ पे वो कहावत उल्टा हो जाता है भाई। मतलब कि मैं इस तरह से कहना चाहता कि जो सुपर हीरोज होते हैं वो दूसरे सुपर हीरोज के ऊपर पत्थर नहीं फेंका करते, लेकिन यहाँ पे गाइस पूरा उल्टा सिस्टम है। जो सुपर हीरोज है वही दूसरों पे अटैक करते हैं और वो तभी अटैक करते हैं गाइस जब वो सबसे कमजोर रहते हैं।
फ्रॉस्ट भाई अपने को भी लड़ने के लिए तैयार रहना पड़ेगा भाई, लोगों को छोड़ेंगे नहीं अगर आएंगे तो। अगर मेरे को मारेंगे फ्रॉस्ट भाई तो आप बचा लेना, अगर आपको मारेंगे तो मैं बचा लूंगा फ्रॉस्ट भाई।
ओ my God guys, Chop यहाँ पे दिमाग लगा रहा है, दिमाग लगा रहा है। सही है सही है भाई, टेंशन मत ले, हम लोग तेरा मदद करेंगे, लेकिन डिपेंड करता है कि तुम्हारा बिहेवियर हमारे तरफ कैसा रहता है। अगर पावर में आने के बाद भाई तुम अपना रंग बदलोगे तो रंग मैं भी बदल दूंगा, और भाई गिरगिट हम लोगों से बढ़िया आपको मिलेगा नहीं मार्केट में। सो लेट्स गो गाइस, अभी थोड़ा और पैसा कमाने का समय है और उसके बाद जब होगा जंग का शुरुआत तब आप लोगों को दिखाते हैं कैसे जंग किया जाता है। So let's go. Alright so guys काफी टाइम लग गया, लेकिन हम लोगों ने अपने सारे ड्रॉपर्स अनलॉक कर लिए दोस्तों।
फ्रॉस्ट भाई आपके पास तो पूरा फर्स्ट फ्लोर पर ड्रॉपर ही ड्रॉपर है भाई, मेरे को भी इतने ड्रॉपर दिला दो फ्रॉस्ट भाई।
अरे दिलवा देंगे भाई, दिलवा देंगे, अभी मेरे को यार यहाँ पे काम तो करने दो। और by the way guys, Chop के साथ एक अनहोनी घटना हो गई, बेचारे का गेम जो है वो रीसेट हो गया, तो I mean leave हो गया तो गलती से, तो उसका अब सारा प्रोग्रेस डिलीट हो गया भाई। इस गेम में सेव फीचर है ही नहीं, तो अब बेचारे को दोबारा शुरुआत से शुरू करना पड़ रहा है। लेकिन कोई बात नहीं गाइस, उसको जब भी मदद की जरूरत पड़ेगी वो फ्रॉस्टी भाई के घर आ सकता है, एकदम अपना ही घर है भाई, कोई यहाँ पे तुम्हारे तरफ में you know लड़ाई उड़ाई का भावना नहीं रखा जाएगा। अरे अरे इधर अभी आ गया और मेरा मियोनिर लेके चला गया तेरी ऐसी की तैसी।
फ्रॉस्ट भाई, लाओ भाई हथौड़ा लाओ अपना।
वैसे गाइस देख रहे हो थॉर का हथौड़ा आ गया हमारे हाथ में, जो भी आएगा लड़ने उसकी बजा देंगे बैंड। और ये क्या है भाई, ये क्या है गोलू मोलू सा? अबे फ्लैश के बच्चे हमें मारेगा। ओ नो ओ नो गाइस, हम लोग यहाँ पे फंस चुके हैं मिस्टर फ्लैश के जाल में। और ये क्या है भाई, इसने इलेक्ट्रिसिटी का इस्तेमाल करके हम लोगों को लॉक कर दिया है। और जो गाइस मेरा वेपन है ना उसके आसपास भी इलेक्ट्रिसिटी लग चुकी है और इसके वजह से ना मैं हिल पा रहा हूँ ना मेरा वेपन हिल पा रहा है। और इस गेम की ऐसी की तैसी भाई ये लैग किए जा रही है यार। चॉप तू भी फ्रीज हो गया क्या?
फ्रॉस्टी भाई जिस हथकड़ी से आपको बांधा है भाई मेरे को भी उसी हथकड़ी से मार दिया भाई इस फ्लैश के बच्चे ने।
अरे इससे बदला लेंगे भाई लेंगे, तुम टेंशन मत लो। लेकिन इससे निकलू कैसे, लगता है रीसेट करने के अलावा और कोई ऑप्शन नहीं है। ये कितना खतरनाक चीज है भाई, मतलब तुम्हें मारता नहीं है लेकिन तुम्हें खुद को मारने पे मजबूर कर देगा। वाह भाई, मतलब हथियार हो गाइस तो ऐसा हो, है ना चॉप?
फ्रॉस्टी भाई आपने तो दीवार भी बना लिया, हथियार की बात करते हो भाई, मदद जरूर करना फ्रॉस्टी भाई।
अरे ब्रो क्या बोलूं, इस बार हम मदद करते तुम्हारी, लेकिन इससे पहले कि मेरे को पता चलता हो क्या रहा है हमें कैद कर लिया गया दोस्तों। लेकिन अब आप लोग देख सकते हो हम लोग अपनी डिफेंसेस के ऊपर बहुत पैसा फेंकने वाले हैं। लेजर वगैरह यहाँ पे इंस्टॉल किया जाएगा गाइज, कोई भी बंदा एंट्री नहीं मार पाएगा बिना परमिशन के। और ये देखो भाई पैसे की बारिश हो रही है, all thanks to our dropper गिरी। ये देखो लेजर भी ले लिया गया है, अभी लेजर ऑफ हो गया, ये लेजर ऑन हो गया, ऑफ हो गया, ऑन हो गया, समझ रहे हो ना? ऐसे काम करता है भाई हम लोगों के पूरे के पूरे घर का सिक्योरिटी। ओके सो गाइस हम लोगों ने अपना जो फर्स्ट फ्लोर है वो यहाँ पर अनलॉक कर लिया है। फर्स्ट क्या सेकंड फ्लोर अनलॉक कर लिया, ठीक है। और अब सेकंड फ्लोर पे यार एक्चुअली पैसे है नहीं कुछ खरीदने के, तो मैं चलता हूँ चॉप को ट्रोल करने। ओए चॉप के बच्चे, हिम्मत है तो सामने आ।
फ्रॉस्टी भाई मेन गेट से घुस के दिखाओ भाई।
मेन गेट से घुसने की जरूरत नहीं है दोस्त, ये पेड़ देख रहे हो, अपन लोग सीधा पेड़ से एंट्री मारेंगे।
और फ्रॉस्टी भाई कहते घुस गए, बचाओ भाई मेरे को।
<laughs> कैसे भाग रहा है ये ले, बिजली के देवता से डर मेरे दोस्त।
फ्रॉस्टी भाई लेकिन आपने तो बोला था आप सिक्योर करोगे भाई, आप तो मार रहे हो मेरे को।
अरे दोस्त टेंशन मत लो, ये ट्रेनिंग एक्सरसाइज है भाई। अगर मैं तुम्हें ट्रेनिंग नहीं दूंगा तो कौन देगा? सोचो अगर अभी दुश्मन लोग हमला कर दे और तुम एक अच्छा सुपर हीरो का ट्रेनिंग नहीं लिए रहोगे तो कैसे लड़ाई करोगे उनसे दोस्त?
फ्रॉस्टी भाई ये ये चीज मेरे को नहीं सोचता है भाई, आप मेरे को बोले थे यार सिक्योरिटी दोगे भाई।
अरे यार सिक्योरिटी ठीक है भाई, लेकिन अगर मान कि दुश्मन मेरे को ऐसे किडनैप करके ले जा रहा है गाड़ी भर के, तो तेरे को मेरे को बचाना पड़ेगा ना भाई। यार दोनों साइड से ये डील हुआ था ना, मेरे को अगर मारेंगे तो तू बचाएगा और तेरे को मारेंगे तो मैं बचाऊंगा। लेकिन दोस्त यहाँ पे तो ऐसा लगता है तुम हमारा फायदा उठाने का कोशिश कर रहे हो।
फ्रॉस्टी भाई ऐसा नहीं है भाई, देखो बातों को घुमा के मेरे ऊपर ब्लेम मत डालो, समझ गए? एक तो मारते भी ऊपर से मेरे पे ही इल्जाम लगाते हो।
अरे दोस्त तुम समझ नहीं रहे हो, मैं तुम्हारा ध्यान रख रहा हूँ। इसको कहते हैं एक बड़े भाई का काम, समझ रहे हो? आओ जल्दी मरो मेरे हाथों।
वाह फ्रॉस्टी भाई कौन सा बड़ा भाई अपने छोटे भाई का ऐसा बुली करता है भाई, वो बोलता है कि ध्यान रख रहा हूँ।
<laughs>
फ्रॉस्टी भाई ये लो मार लो भाई, अगर आपको इसी में सुकून मिलता है तो मैं कुछ नहीं बोलूंगा फ्रॉस्टी भाई।
अरे अरे दोस्त ऐसे मत बोलो, फिर मारने का मजा खत्म हो जाएगा। छोड़ो गाइस, जो जो जीने का उम्मीद छोड़ चुका है उसको मार करके कुछ नहीं मिलेगा। मारना तो हमें उन्हें है जो भाई अभी भी उम्मीद कायम रखे है। चलो चलो बहुत डायलॉग बाजी हो गया, अब चलते हैं ऊपर। अरे यार इतना पैसा हो गया है मेरे पास, कुछ अपग्रेड नहीं करने दे रहे हो तुम लोग। यहाँ पे गाइस नया ड्रॉपर लगाना है, वॉल्स खरीदनी है, कारपेट बिछा दिया हम लोगों ने। पता नहीं बीच में बहुत बड़ा सा खंबा आ गया है, इस खंबे के ऊपर पता नहीं क्या होगा, लेकिन I have a good feeling कि कुछ अच्छा ही होगा। और अगर आप लोगों को जाना है तो वीडियो एंड तक देखिए दोस्तों। ऑल राइट तो गाइस यहाँ पर हमारे हाथ लग चुका है एक नया हथियार, और इस हथियार से हम लोग बिजली फेंक सकते हैं अपने दुश्मन के ऊपर। ये देखो भाई चारों डायरेक्शन में बिजली निकलती है।
फ्रॉस्टी भाई लेकिन आप मेरा निंजा ब्लेड से नहीं बच पाओगे भाई।
<laughs> <laughs> ये देख रहे हो, इसको कहते हैं थंडर शील्ड मेरे फ्रेंड। और तुम मार कहाँ रहे हो निंजा ब्लेड? सारे निंजा ब्लेड तो भाई नीचे लग रहे हैं।
फ्रॉस्टी भाई ये लो मेरा निंजा प्लेट का वार लो भाई, मैं बैटमैन हूँ, मैं सबसे अच्छा निंजा ब्लेड फेंकता हूँ।
अरे दोस्त तुमको निंजा ब्लेड फेंकने नहीं आता है भाई, यकीन मानो। तुमसे अच्छा तो मैं आलू फेंक कर मारूंगा, तुम्हारा टकला फूट जाएगा। ये देख। <laughs> कुछ नहीं कर पाओगे हमारी सुपर पावर के अगेंस्ट। ये लो दुष्ट बालक हमसे सामना करने का। अरे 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 भाई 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 कहाँ फंस गया मैं, अपने ही जाल में फंसे जा रहा हूँ। अबे मारना बंद करेगा सही में मर जाऊंगा भाई, आधा हेल्थ कम हो गया मेरा।
फ्रॉस्टी भाई मेरे तो पंगा लोगे, ये लो।
अरे अरे भाई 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 थोड़ा सा पावर क्या दिया, तुम तो भाई हवा में उड़ने लग गए मित्र। अरे यार इसका निंजा ब्लेड चिपक गया है भाई मेरे से, मैं ऊपर नहीं चढ़ पा रहा हूँ। मिशन अबॉर्ट, भाग के हम लोगों को घर वापस जाना पड़ेगा।
फ्रॉस्टी भाई आप तो भगौड़ा निकले भाई, मेरे को लगा ट्रेनिंग एक्सरसाइज करना है आपको मेरे साथ।
अरे दोस्त ट्रेनिंग एक्सरसाइज करना तो था, लेकिन अगर इस ट्रेनिंग एक्सरसाइज का नतीजा मेरी मौत है तो मैं यहाँ पे ट्रेनिंग नहीं करूंगा, मैं अपनी जिंदगी के लिए भाई भागूंगा, समझ रहे हो?
फ्रॉस्टी भाई यार आप तो भगौड़े निकले भाई।
अरे समझ गया भाई, भगौड़े निकले भगौड़े निकले, एक ही चीज को लेके बैठ गया है। अभी रुको बताते तुम्हें, हमारा टाइम आएगा ना, इतना मारेंगे इतना मारेंगे, भागने के लिए भी जगह नहीं देंगे तुम्हें। लेकिन गाइस अभी के लिए हम लोगों को ड्रॉपर्स अनलॉक करने, आप लोग देख सकते हो हर तरफ पैसे की बारिश होनी चाहिए, तब जाके हमारा बिल्डिंग कंप्लीट होगा। सारे बंदे जितने बड़े बड़े सुपर हीरोज उन लोगों ने अपनी बिल्डिंग्स को ऑलरेडी मैक्स आउट कर लिया है, लेकिन हम ही लोग यहाँ पर भाई ऐसा नूब के जैसा बैठ के खाली छत पे शील्ड बना रहे हैं। ओके तो गाइस बहुत ज्यादा मेहनत पैसा कमाने के बाद हम लोगों ने कर लिया है अपना पूरा बेस ऑलमोस्ट मैक्स। आइए दिखाते हैं आपको क्या होता है जब कोई बंदा अपना बेस मैक्स कर लेता है। एक्चुअली अभी नहीं हुआ, एक्चुअली अबे कैसे नहीं हुआ भाई, इतना मैंने मेहनत किया है।
फ्रॉस्टी भाई आपको अभी भी छत पे कुछ सामान खरीदना पड़ेगा भाई।
अरे यार शिट। गाइस एक काम करता हूँ, थोड़ी देर और बाद मिलता हूँ, ठीक है, और पैसा चाहिए अपने को। गाइस लुक एट दिस, मेरे को कुछ अभी अनलॉक किया और ये देखो भाई, ये देख रहे हो हम लोग मॉर्फ कर गए भाई गॉड ऑफ थंडर में। और गाइस आप लोगों को यकीन नहीं हो रहा है ना, अभी मैं अपनी पावर दिखाता हूँ। देख रहे हो हम लोग पहले तो यार इनविंसिबल हो चुके हैं, लाइक हमें मारना लिटरली इम्पॉसिबल है, ठीक है, कुछ कुछ हद तक नहीं मारा जा सकता है। और तो और अब हम लोग भाई एलिमेंटल पावर पा चुके हैं गाइस, मेरे अंदर से भाई थंडर निकलती है, आप लोग देख सकते हो ट्रूली थॉर बन चुके हैं हम लोग। और चॉप मेरी पावर का एक एक छोटा सा टेस्ट लेना चाहोगे?
फ्रॉस्टी भाई मैं ही आपको मिला हूँ, गिनी पिग के जैसा इस्तेमाल करते हो भाई मेरे को हमेशा।
अरे यार तुम ही तो सबसे नूब बंदे हो, बार बार गेम लीव करके चल जाते हो। गाइस इसका तीसरा टाइम है ये। ऑलराइट रेडी हो जाओ हमारी बिजली की पावर खाने के लिए। और ओ भाई अबे कितना तेज था ये।
फ्रॉस्टी भाई आपके घर पे हमला हो रहा है, पहले उसको मारो भाई।
अरे स्पाइडरमैन के बच्चे मेरी पावर चुराएगा तू, अभी रुक बताता हूँ तेरे को। अभी ये इतना स्लो क्यों है भाई, मतलब पूरा का पूरा मजा खराब हो गया गाइस। यहाँ पे सुपर हीरो बन के जा रहे थे, सुपर जीरो बना दिया इसने। डैम इट, कोई बात नहीं दोस्तों, वक्त लगे तो लगे लेकिन हाथ से शिकार ना निकले। ओए कोई तो आ जाओ भाई, अरे सब कुछ आउट ऑफ रेंज है गाइस। मैं एक रेंज के अंदर में ही दुश्मनों के ऊपर बिजली गिरा सकता हूँ, आप लोग देख सकते हो। लेकिन जब यह बिजली आपको छूती है तो आपके शरीर से कुछ दस हजार वोल्ट की करंट गुजरती है, जो आपकी हड्डियों को नहीं आपकी आत्मा को भी जला के राख कर देती है दोस्तों। तो हमसे टकराने का मतलब है कि आप बिजली के देवता से टकरा रहे हो। एक्चुअली बिजली के देवता ही है थॉर, लेकिन अबे भाग कहाँ रहा है बे?
फ्रॉस्टी भाई मैं भाग रहा हूँ भाई, आपसे डर लग रहा है मेरे को।
अरे ठीक है भाई चला जा भाई चला जा। देख रहे हो गाइस अपना दोस्त हमसे डर रहा है भाई, क्या फायदा इसी पावर का भाई जब तुम्हारे दोस्त भी तुम्हें छोड़ के चले जाए। यो कैसे हो गाइस, कैसा लग रहा हूं मैं? लग रहा हूं एकदम डैशिंग, देख रहे हो हम लोगों ने अनलॉक कर लिया भाई ओडिन पुत्र थॉर का स्किन। मतलब भाई क्या लग रहा है भाई, एकदम चमका दिया भाई साहब, हीरो लग रहे भाई हीरो। और ये वो वाला थॉर नहीं है जिसका पेट निकला, ये उसके पहले वाला है। तो इसलिए गाइस एकदम dashing super hero mister Thor is back. And अब हम लोग आपको एक टूर देंगे। तो देखो फर्स्ट फ्लोर तो यार एकदम सिंपल सा है, कुछ खास है नहीं, आपको पता है यार, ज्यादा चीजें हम लोग इसके अंदर नहीं रखते हैं। यहाँ पर हमारे सारे टाइप के वेपन्स है, हमारे पीछे एक ट्रेल भी लग चुकी है। इधर आपको ड्रॉपर्स देखने को मिलेंगे। करंटली मेरे हाथ में जो तलवार है सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट तलवार है, लेकिन अगर आप इसको कंपेयर करो उस मॉर्फ पावर के सामने तो भाई नहीं, ठीक है, वो बहुत पावरफुल चीज है, उसके सामने कोई भी चीज कुछ नहीं। ये देख रहे हो, ये पावर है भाई भगवान की पावर। अगर आप लोगों ने भगवान की पावर नहीं देखा है तो आज मैं आपको दिखाऊंगा इस पावर के साथ। क्या आप लोग तैयार है दोस्तों हमारे मियोनिर का हमला झेलने के लिए? क्योंकि मियोनिर भी हमारे पास हर टाइप की वेपन है भाई, मतलब तुम बस you name it and I have got it, her type की वेपन है। तो गाइस आई थिंक इसी के साथ हम लोगों ने अपना बेस यहां पर कर लिया है max. And if you guys enjoy this video फटाफट से लाइक मारो, ठीक है, लाइक मारो भाई, मेरे को नहीं पता लाइक हो जाना चाहिए, पचास हजार लाइक्स इस वीडियो पे एम गोल रख रहे हैं। एंड सब्सक्राइब करो and I will see you guys in the next one. Until then thanks for watching and stay frosty.